शिक्षक साथियों नमस्कार, आपका अपना YouTube channel Lakshit easy tech में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बेसलाइन anklan की प्रक्रिया आज से प्रारंभ हो गई है और आज ही Cgschool पोर्टल में जो बेसलाइन एंट्री का ऑप्शन था वह ओपन हो गया है। तो चलो दोस्तों, मैं आपको आज के वीडियो के माध्यम से यह बताऊंगा आपको बेसलाइन एंट्री कैसे करनी है। तो सबसे पहले आप अपने Cgschool पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है शिक्षक के ऑप्शन में। उसके बाद यहाँ से थ्री लाइन को क्लिक करके शिक्षक के कार्य में जाना है। फिर दोस्तों विद्यार्थी के ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ जाने के बाद आपको बहुत सारे विवरण नज़र आएंगे। इसमें से आपको चयन करना है बेसलाइन टेस्ट एंट्री। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, ये देखिए बेसलाइन टेस्ट एंट्री का जो पेज है वह ओपन हो गया है। यहाँ पर आपके ब्लॉक का नाम है, फिर आपके स्कूल का नाम और स्कूल का कोड है और कक्षा एक से पाँच। उसके बाद है दोस्तों कक्षा चुने, फिर है सेक्शन चुने, उसके बाद है विषय चुने, फिर विद्यार्थी खोजे ऑप्शन को क्लिक कर देना है। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले कक्षा चुने ऑप्शन को फिल करते हैं, कक्षा चार। उसके बाद सेक्शन को चयन कर लेते हैं, सेक्शन ए, फिर विषय का चयन कर लेते हैं, विषय हिंदी, और विद्यार्थी खोजे ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके समक्ष आपके विद्यालय में जितने विद्यार्थी हैं कक्षा चार में, वे सभी नजर आएंगे। ये देखिए, ये सभी कक्षा चार के विद्यार्थी हैं। कक्षा चार में कुल इक्कीस विद्यार्थी है और नीचे में सुरक्षित करे का बटन है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैं एक विद्यार्थी ले लेता हूँ अभिषेक। अभिषेक के नाम के बगल में देखिए प्राप्तांक लिखा हुआ है। यह खंड अ, खंड ब और खंड स का है। यह अभी हिडन है दोस्तों। इसको कैसे ओपन करना है, सबसे पहले आपको इस बक्से को क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे वहाँ पर अंक भरने का जो ऑप्शन है वह ओपन हो जाएगा। ये देखिए, आपको ध्यान रखना है, इस बक्से को फिल करना अनिवार्य है। अगर आप बक्से को फिल नहीं करेंगे तो आप अंक नहीं दे पाएंगे। अब सभी बच्चों के नाम के सामने में बक्सा बना हुआ है दोस्तों, उसको आपको बार-बार फिल करना पड़ेगा। उससे अच्छा है यहाँ पर देखिए क्रमांक के बगल में एक बक्सा है, इसको आप फिल कर देंगे तो सभी बच्चों का नाम के सामने जो बक्सा है वह ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। ये देखिए, अब आप बारी-बारी से बच्चों को यहाँ से अंक देना प्रारंभ कर सकते हैं। ये देखिए, खंड अ, खंड ब, खंड स। अब यहाँ पर एक मुख्य बात बता दूँ दोस्तों, आज आप जो विद्यार्थियों का बेसलाइन anklan लिए हैं उसमें तीन खंड था, खंड अ, खंड ब, खंड स। तीनों सेक्शन में जो अंक है उसको आप ऑफलाइन रिकॉर्ड के रूप में अलग-अलग संधारित करेंगे। अलग-अलग संधारित करेंगे तो आपको इस पोर्टल में एंट्री करते वक्त किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। अगर आप एक साथ एंट्री कर देंगे जैसे 50 में आप बच्चे को 40 अंक दे देंगे तो यहाँ पर एंट्री करते वक्त आपको फिर उसको बांटना पड़ेगा। तो आप ऑफलाइन प्राप्तांक देते समय तीनों खंडों का अलग-अलग प्राप्तांक देंगे। उसके बाद यहाँ पर जब एंट्री करने का कार्य प्रारंभ करेंगे तो आपको बढ़िया सुविधा होगी। तो दोस्तों, मैं इस विद्यार्थी का आकलन करके बताता हूँ। खंड अ, खंड अ 30 अंकों का था, तो 30 अंकों में मैं इस विद्यार्थी को दे देता हूँ दोस्तों 21 अंक। उसके बाद है खंड ब, खंड ब में विद्यार्थी को बारह, बारह अंकों का था, 12 में यह विद्यार्थी 8 अंक अर्जित किया है। और खंड स, खंड स था दोस्तों 8 अंक का, 8 में यह विद्यार्थी 5 अंक अर्जित किया है। यहाँ पर 5 अंक फिल करेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब तीनों खंड जो है फिल हो चुका है। तीनों खंड को फिल करने के बाद ये देखिए लास्ट वाला में दोस्तों सिर्फ पाँच एक अंक ही ले रहा है, इसलिए आपको एक अंक ही डालना है। यहाँ जीरो पर जीरो अंक डालेंगे तो वह नहीं ले रहा है। उसके बाद दोस्तों आप नीचे जाएंगे और ये सुरक्षित करें जो बटन है इसको क्लिक कर देंगे। यहाँ पर सुरक्षित का ऑप्शन है उसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करते ही दोस्तों ये देखिए यहाँ पर अंक दर्ज करें, अंक दर्ज करें करके ऑप्शन आ गया। ये देखिए, और यहाँ पर इस विद्यार्थी का जो अंक है वह फिल हो गया है। तो दोस्तों आपको बारी-बारी से इसी प्रकार फिल करते जाना है। यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा। आप विद्यार्थियों का जो अंक है उसको पहले तो तीनों खंडों में बांट लेंगे, उसके बाद आप एक साथ सभी विद्यार्थियों का फिलअप करते जाएंगे और जब लास्ट में आप सुरक्षित करेंगे उस समय आपके नोटिफिकेशन, आपको एक नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा। चूँकि अभी एक विद्यार्थी का किए हैं इसलिए हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो दोस्तों आप रिकॉर्ड का संधारण तीन खंडों में करेंगे तो आपको अच्छी सुविधा होगी और एक साथ करेंगे तो आपको पुनः बांटना पड़ सकता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों। आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।